बिहार अब रिवर्स गाड़ी में है पहले तो 15 वरस तक लालू जी ने बिहार को जहलाया अब नितीज कुमार जी 18 साल से पूरी तरह बिहार को चौपट करने में लगे हैं है इसलिए साथ और भिहार को सम्वरीद करना है और विक्सित करना के माहीं केंभ सरकार में जाकर समझवता किया था कि भीटा के साथ साथ राजगीर में भी एरपोर्ट बनना चाहिए लेकिन नौव बरस हो गए राजगीर में ग्रीन फिल्ड एरपोर्ट बनना था उसके लिए नौव बरस से जमीन खोजा जा रहा है नहीं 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 जमीन नहीं कम बिलेगा नितीज बाबू 18 साल हो गए आज यदि सबसे बड़ा फोरलेन का सड़क बक्तियारपूर से रजवली कोई बना रहा है तो वो देश के यसस्वी प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी बना रहा है इसलिए सात्यों बिहार अब भटक चुका है क्योंकि नितीज कुपार जेसा नेत्रित है नितीज मुद्ध बिहार बनाना है और इसमें नालंदा का सबसे बड़ा योगता है क्योंकि वो काते हैं वो काते हैं कि नालंदा जो हम कहेंगे वही करेगा लेकिन नालंदा के लोगों की भावना कौन देखेगा वहां की जंता की अवाज कौन सुनेगा तो आज परफुल पटेल जी सर्वन जी कई साथ ही यहां जुड़े हैं हम आपको पूरी तरह स्वस करते हैं कि नालंदा पूरी तरह नितिक्स मुद्ध भी करना है और नितीज के लोगों से भी मुद्ध नालंदा करना है एक ही वर्ती 20 साल से पूरे नालंदा की स्थिति को खराब किये हुए है और आप देख रहे हैं नितीज जी को पांच वार मुकमंत्री भारतिये जंता पार्टी ने मलाया साथियों एक वर नहीं पांच वार भाजपा चाहती तो स्वैम भी 2000 में मुकमंत्री बन सकता था भा प्रसाथ जी को वियार का मुकमंत्री भाजपा ने बनाया और सर्दे का पूरी ठाकुर जी को भी दो बार मुकमंत्री भाजपा ने बनाने का काम किया हम सबका साथ सबका विकास की चर्चा करते हैं सिर्फ अपनी विचारधारा की बात नहीं करते हैं देश में सर्दे अट लेकिन साथ यो इन लोगों को क्या है लानु जी ने 15 साल आरक्षन दिया नहीं लेकिन रोज चिकर-चिकर के कहते हैं कि मैं जब तक हूं आरक्षन खत्म नहीं हो सकता अरे आप दिये कहां थे पहले उन्होंने आरक्षन का भाइदा अपने लिया फिर अपनी पत्नी को किसको दिया पहले अपने बेटा को दिया फिर दूसरे बेटा को दिया और तीसरी चांथे बेटे परिवार के सदस्द एक दूसरी बेटी को देने की तैयारी है साथ यही आरक्षन का लालू जी का मॉडल और नितीज इका भी स्वरूप समझ लीजिए ईविसी आयोक का गटन हुआ आज तक रिपोर्ट जारी नहीं हुआ यहां कई पत्रकार साती हैं कोई रिपोर्ट जारी नहीं हुआ अती पिछलों की बात नितीज कुमार जी करते है क्या रिपोर्ट आया और उसके अधार पर चुनाओ भी बियार में हो गया लेकिन नितीज कुमार जी ने कभी वो रिपोर्ट साज़ोनी किया ही नहीं यही है नितीज मॉडल क्योंकि नितीज मॉडल है सुल्तानगाज अगवानी जब बाबा धम जाते है तो सुल्तानगाज अगवानी घाट में पूल बन रहा था वो हवा के जरोके में गिर गया यही है नितिस्क माद और EBC का आयोग का गटन हुआ आज तक रिपोर्ट जारी नहीं स्वर्ण आयोग का गटन हुआ उस पर कोई काम लहीं हुआ और अभी जातिय जनगन्ना का खुब ब्रह्म पेला है अरे हमने तो पिछले तीन दिनों से मैं का रहा हूँ कि भारतिय जनता पाटी का रही आपको आप रिपोर्ट जारी क्यों नहीं करते हो कौन जाती कितनी अवादी है जनगन्ना का अधिकार भारत सरकार को लेकिन सर्वेक्चन का कार तो आप कराईर है तो इस रिपोर्ट को जारी कब करोगे ये जानना चाहता हूँ नितिस बाबु से नितिस बाबु कब जारी की थे देखिए वो संजोजा किया मुख मंत्री भी कहते हैं भाजपा के लोगों ने कहा इसलिए मैं मुख मंत्री बना देश के परधान मंत्री जी ने कहा अर तो परधान मंत्री जी परधान मंत्री जी ने आपको कहा कि मुख मंत्री बनिये 2020 बिश में अब फिर लालु जी के साथ जाने के लिए कौन कहा दिहार की कोई जनता कहीं क्या नहीं कहीं है नितीज वागु ऐसे करेक्टर के पॉलिटिसियन है जो कहा दे कि नहीं करते हैं उन पक्का करते हैं वो मुख मंतरी बनना ही चाहते थे और आज उनका सपना है कि क्ल्यान वीघा में को पुटियां बनाएं करेंगे कभ सिफ्ट करेंगे अंको तारीक बताएग 102 बाभू यदि आप कुछ नहीं परते हैं तो हम लोग सभी लोग मिलकर आपके लिए कल्यान विगा में कुटियां बनाएंगे आप चलकर उसमें पिसरान कीजिए लेकिन आजादी के बाद भी गुलामा गुलामों की पर जो परतीक थे कांग्रेस पार्टी वही राज करते रही मैंने का संपून आजादी संपून करांती जैप्रकास नरायन जी ने जब आंदोलन किया चोहत्तर में जिसमें नितीस बाबू भी थे लालू जी भी थे यदि वो लोग काते हैं कि संपून करांती नहीं हुई तो तोंको कुछ नहीं काना वहीं लोग लड़ रहे थे मैंने तो कहा जैप्रकास नरायन जी ने जो अंदोलन शुरू किया उससे गरीब का बेटा डलि यहीं संपून आजादी है गरीबों के लिए आजादी है यह हमने कहा है